सब्सक्राइब करें भी न्यूज को और बेल आइकन दबाएं देवरिया, रामपुर कारखाना थाना क्षित्र के एक गाउं में किशोरी के साथ गाउं के ही एक मन बढ़ने दुशकर्म का प्रयास किया किशोरी के शोर मचाने पर उसकी मा और आसपास के लोग मौके पर पहुँचे और दरवाजा तोड़ा तब किशोरी की असमत बची गटना की सूचना पीडित पक्ष ने पुलिस को दिया, पुलिस मौके पर पहुँची और आरोपी को गिरफतार भी कर लिया, लेकिन कुछी देर बाद आरोपी को छोड़ दिया पीडित किशोरी की मा ने आरोपी के खिलाफ कारेवाई के लिए तहरीर दी लेकिन पुलिस कारेवाई की बढ़ाय इज़त जाने का हवाला दे कर समझो तकराने में जुट गई घटना के बाद पुलिस का रुख दे अपनी बेटी को लेकर उसकी मा जिला मुख्याले आई और पूरा दिन अधिकारियों के कारेवाई का चक कर काटती रही लेकिन उसे न्याय नहीं मिला घटना के समय किशोरी अपने घर के अंदर सबजी काट रही थी इस बीच गाओं का ही एक 35 वर्षिये एवक घर के अंदर घुस गया और अंदर से दरवाजा बंद कर किशोरी के साथ दुशकर्म का प्रयास करने लगा किशोरी के शोर मचाने पर उसकी मा और आसपास के लोग मौके पर पहुंचे और दरवाजा पीटने लगे दरवाजा नहीं खोलने पर ग्रामीनों ने दरवाजा को धककत दिया और किली तूट गई अंदर से किशोरी को निकाला इस बीच आरोपी फरार हो गया किशोरी के पिता नहीं है और अपनी मा के साथ घर में रहती है घटना के बाद पीड़ता की मा क्षित्रा धिकारी देवरिया कारिया ले एस पी वा एस पी कारिया ले गई लेकिन कोई अधिकारी नहीं मिला जिससे अपनी पीड़ा बता सके थाना पुलिस कारेवाई की बजाय मामले को समझो तकराने में जुटा है एससाई श्याम बिहारी ने बताया कि तहरीर मिली है, जाज की जा रही है आवशक कारेवाई की जा रही है